नमस्कार, वीआईपी इंडिया में आपका स्वागत है। आज के हिंदी ऑडियो आर्टिकल में विषय विज्ञान से दैनिक जीवन में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी अध्याय 1, जिसमें दिया है वैज्ञानिक विधि किसे कहते हैं। तो जान लेते हैं। समस्या समाधान की क्रमबद्ध सुनिश्चित और सुव्यवस्थित विधि को वैज्ञानिक विधि कहते हैं। इसके चरण निम्न प्रकार से है। नंबर एक जिज्ञासा, नंबर दो परीक्षण, नंबर तीन निरीक्षण एवं विश्लेषण, नंबर चार अभिलेखन, नंबर पाँच नए प्रयोग। आगे है वैज्ञानिक विधि का महत्व। वैज्ञानिक विधि से समस्याओं का सही समाधान निकालने में सहायता मिलती है। इस विधि से वैज्ञानिक नए नए आविष्कार और खोजें कर रहे हैं, जिससे विज्ञान के क्षेत्र में प्रगति और रही है और देश में उन्नति कर रहा है। आगे जान लेते हैं विज्ञान के उपयोग एवं दुरुपयोग के बारे में। हमारे जीवन में विज्ञान की वजह से अनेक परिवर्तन आए हैं। कृषि कार्य के लिए ट्रैक्टर, कृषि यंत्र जैसे thresher machine, seed drill, harvester आदि विज्ञान की देन है। घर बैठे देश विदेश की जानकारी व मनोरंजन का साधन टेलीविज़न, गैस या ईंधन यातायात के विभिन्न साधन रेलगाड़ी, कार, बस, वायुयान सभी प्रकार के विज्ञान की ही देन है। विज्ञान की खोजों के फलस्वरूप उत्तम बीज, उर्वरक तथा कीटनाशक दवाएँ उपलब्ध हुई है। शिक्षा एवं चिकित्सा के क्षेत्र में भी विज्ञान का अभूतपूर्व योगदान है। मनुष्य के द्वारा विज्ञान की खोज एवं आविष्कारों का दुरुपयोग महाविनाशकारी परमाणु बम, हाइड्रोजन बम एवं प्रक्षेपास्त्रों आदि के निर्माण में हो रहा है। आगे जान लेते हैं कुछ वैज्ञानिक के नाम तथा वो किस चीज़ का आविष्कार किए हैं। तो एडिसन विद्युत बल्ब, गैलीलियो दूरबीन, Marconi radio, Alexander Fleming penicillin, Otto Hahn परमाणु बम, जेम्स वाट भाप का इंजन, ग्राहम बेल टेलीफोन। आगे जान लेते हैं शिक्षा के क्षेत्र में टेलीविज़न की उपयोगिता। टेलीविज़न की सहायता से घर बैठे देश विदेश की जानकारी ली जा सकती है। शिक्षा और चिकित्सा के क्षेत्र में प्रसारित कार्यक्रम के द्वारा संपूर्ण जानकारी प्राप्त हो जाती है। देश विदेश में शिक्षा के क्षेत्र में होने वाले समारोहों को टेलीविज़न पर देखा जा सकता है तथा नई खोजों के बारे में भी इससे जानकारी प्राप्त हो जाती है। आगे विज्ञान तथा प्रौद्योगिकी का संबंध, तो विज्ञान ने प्रौद्योगिकी तथा प्रौद्योगिकी ने विज्ञान का विकास किया है। वास्तव में प्रौद्योगिकी तथा विज्ञान दोनों एक दूसरे पर आश्रित हैं। प्रौद्योगिकी का विकास विज्ञान के नियम तथा सिद्धांतों के दैनिक जीवन में उपयोग से होता है। इसी प्रकार विज्ञान का जितना अधिक विकास होता है उतनी ही उत्तम प्रौद्योगिकी विकसित होती है। यही कारण है कि प्रौद्योगिकी को व्यवहारिक ज्ञान भी कहते हैं। वास्तव में विज्ञान के प्रत्येक नए आविष्कार में प्रौद्योगिकी के विकास का मार्ग और प्रशस्त होता है।
आगे जान लेते हैं विज्ञान तथा प्रौद्योगिकी के विषय से मानव जीवन का स्तर कैसा हो गया है। विज्ञान और प्रौद्योगिकी के विकास से मानव जीवन का स्तर, विज्ञान और प्रौद्योगिकी के विकास से मानव जीवन के सामाजिक एवं आर्थिक जीवन में काफ़ी सुधार हुआ है। इससे मानव कम समय में अधिक कार्य करने में सक्षम हो गया है। उसे स्वतंत्र रूप से सोचने का समय मिलता है। उसके मस्तिष्क में नए विचार आते हैं, जिससे नए प्रौद्योगिकी विकसित होती है और इसके जीवन स्तर में सुधार होता है। इस प्रकार प्रत्येक क्षेत्र में नवीन साधनों से मानव जीवन सुखद, सुविधाजनक और आनंदमय हो गया है। अगला है विज्ञान तथा प्रौद्योगिकी से मानव जीवन में क्या लाभ हुआ। विज्ञान और प्रौद्योगिकी से मानव जीवन में इस प्रकार लाभ हुए हैं, जो चिकित्सा के क्षेत्र में नवीन खोजों के फलस्वरूप सभी बीमारियों का सफल तथा सरल इलाज होने लगा है। इससे मृत्यु दर कम हो गई है। पहले की अपेक्षा कम समय में कार्य पूरा होने लगा है, जैसे प्रेशर कुकर से भोजन का जल्दी पकना। अगला है उत्पादन में वृद्धि होना, मनोरंजन के विभिन्न साधनों का होना, संचार व्यवस्था अच्छी हो जाने से कम समय में देश विदेश से समाचारों का प्राप्त हो जाना आदि। आगे प्रश्न है, दैनिक जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में विज्ञान और प्रौद्योगिकी की उपयोगिता बताइए। दैनिक जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में विज्ञान और प्रौद्योगिकी निम्न प्रकार से उपयोगी है। परिवहन के क्षेत्र में, परिवहन उद्योग के क्षेत्र में रिक्शा, साइकिल, बस इत्यादि यात्रा को सरल बना दिया है। चिकित्सा के क्षेत्र में जटिल और असाध्य रोग जैसे प्लेग, अमोनिया, तपेदिक यानी टीबी, चेचक, मलेरिया, हैजा इत्यादि इलाज के लिए औषधि के निर्माण से रोगों की रोकथाम हो गई है। जनसंचार के क्षेत्र में विभिन्न साधनों जैसे टेलीफोन, टेलीग्राम, फैक्स इत्यादि सुविधाजनक तथा कम खर्चीला हो गया है। उद्योग, विभिन्न प्रकार के उद्योग के विकास के लिए नवीन तकनीकों का विकास हो रहा है, जिससे जीवन स्तर ऊंचा हो रहा है। आगे है मनोरंजन। मनोरंजन के विभिन्न साधन जैसे radio, tape recorder, TV, VCR, television, संगीत इत्यादि। राष्ट्रीय सुरक्षा और युद्ध क्षेत्र में योगदान। राष्ट्रीय सुरक्षा एवं युद्ध के क्षेत्र में बहुत तेज़ी से उन्नति हुई है। पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल आदि मिसाइलों का निर्माण हुआ है, जिससे दूसरे देशों द्वारा आक्रमण होने पर उनके युद्ध शास्त्रों को नष्ट किया जा सकता है।
अगला प्रश्न है, विज्ञान तथा प्रौद्योगिकी के तीव्र विकास से मानव जीवन को क्या हानियाँ हो रही है? विज्ञान और प्रौद्योगिकी का तीव्र विकास मानव जीवन में निम्न प्रकार से हानियाँ हो रही है। बड़े बड़े कारखानों से निकलने वाले अपशिष्ट पदार्थों को नदियों से बहाने से जल दूषित हो रहा है। कृषि उपज बढ़ाने के लिए उर्वरक एवं कीटनाशक दवाओं का अत्यधिक प्रयोग करने से मृदा प्रदूषण हो रहा है। मनोरंजन के साधनों के बढ़ जाने से ध्वनि प्रदूषण हो रहा है। स्वचालित मशीनों के प्रयोग से कारखानों में मजदूरों की संख्या में कमी आई, जिससे बेरोजगारी में वृद्धि हो रही है। आगे जान लेते हैं प्रौद्योगिकी का विभिन्न क्षेत्रों में विकास। अस्पताल में चिकित्सा संबंधित मशीनों का स्थापना, जैसे x ray machine, ultrasound machine, scanner इत्यादि। संचार साधन, telephone, fax machine, टेलीविजन, ईमेल इत्यादि। अब आते हैं अति लघु प्रश्न में, विज्ञान का क्या अर्थ है? विज्ञान शब्द दो शब्दों से बना है, बी धन ज्ञान से बना है। इसका अर्थ विशेष ज्ञान, विज्ञान वस्तु के बारे में विशेष ज्ञान व्यवस्थित विधि से प्राप्त होता है। आगे है, वैज्ञानिक जिज्ञासों का समाधान किस प्रकार किया जाता है? वैज्ञानिक जिज्ञासों का समाधान करने के लिए वैज्ञानिक पहले किसी समस्या का अनुमान लगाते हैं, फिर प्रयोगशाला में प्रयोग, अवकल, अवलोकन व प्रक्षेपण करते हैं। इसके बाद जांच विश्लेषण के द्वारा निष्कर्ष निकालते हैं और उससे समाज को लाभान्वित करते हैं। कृषि, भोजन, यातायात तथा जन संचयन के क्षेत्र में वैज्ञानिक उपलब्धि बताइए। कुछ वैज्ञानिक उपलब्धियाँ इस प्रकार हैं। कृषि के क्षेत्र में उन्नत प्रकार के हल, ट्रैक्टर, उन्नत बीज, कृत्रिम खादें, कीटनाशक दवाएं इत्यादि। भोजन बनाने के लिए साधन, गैस चूल्हे, प्रेशर कुकर, इंडक्शन चूल्हा आदि। यातायात का साधन, cycle, motor car, scooter, motorcycle, रेलगाड़ी, बस, वायुयान, पानी के जहाज, मेट्रो ट्रेन इत्यादि। जनसंचार के साधन, computer, fax, telephone, pager, mobile आदि। अगला प्रश्न है, कुछ वैज्ञानिक साधनों के उपयोग एवं दुरुपयोग लिखिए। तो वैज्ञानिक साधन में जैसे चाकू हुआ तो इनका उपयोग फल अथवा सब्जी काटने में, दुरुपयोग दूसरों को हानियाँ पहुंचाना, पहुंचाने में भी। और अगला है वैज्ञानिक साधन से कि परमाणु ऊर्जा उपयोग में जैसे विद्युत उत्पादन की किया जाता है, पर दुरुपयोग में परमाणु बम, हाइड्रोजन बम बनाने में प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, हमारे देश के प्रौद्योगिकी का उपयोग किस प्रकार हुआ है? हमारे देश में छोटी छोटी मशीनें से लेकर बड़ी बड़ी मशीनों का निर्माण हो रहा है। रेल इंजन, हवाई जहाज, छोटे छोटे वाहन, बड़े बड़े जल प्रपोत छोटी बड़ी उत्पादन मशीनों आदि बनाई जा रही है। लड़ाकू विमान, युद्धपोत, पनडुब्बी, विविध प्रक्षेपास्त्र, विमान भेदी तोपें, टैंक, रेडियो, टेप रिकॉर्डर, टेलीविजन तथा मनोरंजन के अन्य साधनों का निर्माण स्वदेशी तकनीकी द्वारा हो रहा है। आगे है ईमेल क्या है? ईमेल यह इलेक्ट्रॉनिक डाक सेवा है जो कि कंप्यूटर पर आधारित संचार की एक युक्ति है। इसके द्वारा कृत्रिम उपग्रहों का अन्य देशों के कंप्यूटरों को सूचना, संदेश आदि का प्रेषण होता है। आगे है इंटरनेट क्या है? यह कंप्यूटर की नवीनतम प्रणाली है। टेलीफोन लाइन की सहायता से जुड़े कंप्यूटर नेट को इंटरनेट कहते हैं। इसकी सहायता से विश्व के विभिन्न देशों से संबंधित सूचनाएं एवं आंकड़े बहुत कम समय में प्राप्त करके उन्हें संग्रह भी कर सकते हैं। अगला है एंडोस्कोप क्या है? इस मशीन द्वारा मशीन के अंदर के भाग की जांच की जाती है। औद्योगिक क्षेत्र में भाग का स्थान विश्व के छह प्रमुख राष्ट्रों में है। धन्यवाद इस ऑडियो आर्टिकल को सुनने के लिए। ऐसे ही ऑडियो आर्टिकल सुनने हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।